नमस्कार मित्रों, आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं Anshu Gupta, astrologer and vastu expert. आज आपको बताऊंगी वह चमत्कारी उपाय जिसको करने से आपके जीवन में बदलाव जरूर आएगा। मैंने बहुत लोगों के मुंह से सुना है, अरे हमारी किस्मत तो हमारी साथ ही नहीं दे रही है, मेरा दुर्भाग्य चल रहा है, पता नहीं कैसी किस्मत है कि सब नुकसान ही नुकसान हो रहा है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक करिएगा। मित्रों, मैंने बहुत लोगों से सुना है कि मैं जिस भी काम में हाथ डाल रहा हूँ मेरा काम नहीं चल रहा है, पैसे की बहुत तंगी आ रही है, पता नहीं कैसी किस्मत है जो साथ ही नहीं देती है। तो मित्रों, किस्मत कभी ख़राब नहीं होती है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। समय अच्छा बुरा होता है। जब आपकी पत्री में कोई ख़राब समय आता है, यानी कि किसी प्लैनेट की ऐसी दशा आती है जिसकी वजह से आपको धन हानि, परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो मैं आपको कुछ ऐसे अचूक उपाय बताऊंगी जिनको करने से आपकी समस्या का समाधान ज़रूर होगा और आपको धन का लाभ होगा, आर्थिक हानि नहीं होगी, आपके जीवन में खुशियां आएंगी, परेशानियां दूर होगी। तो सबसे पहला उपाय आपने क्या करना है कि जो भी आपके घर में कमाने वाला व्यक्ति है वह अपने नहाने के पानी में कपूर डालकर नहाए, यानी कि एक टिक्की कपूर की नहाने वाले पानी में डालकर उससे डेली स्नान करें। ऐसा करने से आप जो कहते हैं कि दुर्भाग्य आगे वह दूर हो जाएगा, आपके पास से नकारात्मक ऊर्जा जितनी भी है वह निकल जाएगी। दूसरा उपाय आपने करना है, ये उपाय जो व्यक्ति कमाने वाला है उसके साथ करना है और जिसने करना है वह सुहागन स्त्री होनी चाहिए, चाहे वह पत्नी हो या माँ हो। आपने मुख्य द्वार पर खड़े हो जाना है। ये उपाय आपने जब करना है जब आप अपने कार्य के लिए बाहर जा रहे हैं या आपके व्यापार स्थान है या नौकरी है। जब आप बाहर निकल रहे हैं उस समय मुख्य द्वार पर खड़े हो जाइए। आपके घर की सुहागन स्त्री एक मुट्ठी काले उड़द हाथ में लें और आपके ऊपर से 7 बारी एंटी क्लॉकवाइज घुमाकर आपके पास वहीं ज़मीन पर छोड़ दें और प्रे करें आप भी और वह स्त्री भी कि आपके जीवन में आने वाली सभी समस्याएं दूर हो जाएं, आप जिस कार्य पे जा रहे हैं वे कार्य में आपको सफलता ज़रूर मिले। ऐसे प्रे करें। उसके बाद जो व्यक्ति कमाने वाला है वह उस उड़द की दाल के ऊपर से चलकर अपने कार्य पर चला जाए। यहाँ पर आपने समय का ध्यान ज़रूर रखना है कि वह समय पौना नहीं होना चाहिए। जब वह व्यक्ति चला जाए तो उसके 5 मिनट बाद वह सारी दाल आप उठा लीजिए और उठाकर उसे किसी पीपल के वृक्ष के नीचे रखाइए या आप पक्षियों को भी डाल सकते हैं। तीसरा उपाय आपने क्या करना है, आटा लेना है। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं।
जैसे आपने आधा किलो आटा लिया तो आधा किलो आपने बूरा लेना है, इनको आपस में मिक्स कर लेना है और शनिवार से आपने चींटियों को डालना शुरू करना है। यह उपाय आपने रोज़ करना है, आप सुबह शाम भी कर सकते हैं। जब आप चींटियों को ये बूरा मिला आटा डालेंगे तो आप देखिएगा चौथे पांचवें दिन से आपको बदलाव महसूस होने लगेगा। आपके जीवन से, आपके परिवार से, आपके घर से, आपके व्यापार स्थान से सारी नकारात्मक ऊर्जा निकलनी शुरू हो जाएगी। आपके घर में खुशहाली आएगी, तरक्की आएगी, पैसे का साधन बनेगा। आपने एक बड़ का पत्ता लेकर आना है। बड़ का वृक्ष जानते हैं ना, वड़ के वृक्ष के पास जाकर आपने प्रे करनी है, उनसे माफ़ी मांगनी है और एक पत्ता तोड़ लेना है। उसके बाद ये पत्ता आपने लाना कब है? ये पत्ता आपने लाना है रवि पुष्य योग हो या गुरु पुष्य योग हो, यानी कि पुष्य नक्षत्र हो गुरुवार का दिन हो, पुष्य नक्षत्र हो रविवार का दिन हो, उस समय में आप इसको तोड़कर अपने घर पर ले आइए। उसके बाद उस पत्ते को अच्छे से धोकर उस पर आपने हल्दी से स्वास्तिक बनाना है और स्वास्तिक बनाने के बाद उस पत्ते को हाथ में लेकर आपने प्रे करनी है। जो भी आपको समस्याएं आ रही हैं कि मेरे घर परिवार पे, मेरे जीवन में ये परेशानी आ रही जिसकी वजह से धन की स्थिति अच्छी नहीं है, घर में आर्थिक हानि है, घर में कर्जा है, जो भी आपको परेशानी आ रही है वह बोलें। और उसके बाद ये बोले कि अब मुझे पता है कि इस समय के बाद मेरे परिवार में सब अच्छा होगा, लक्ष्मी जी मेरे घर में वास करेंगी। ऐसा बोलकर आपने उस पत्ते को अपने धन स्थान पर रख लेना है, चाहे वह गल्ला हो या आपकी तिजोरी हो, व्यापार स्थान पर हो, कहीं पे भी जहां आप धन रखते हैं उस जगह पे आप रख लीजिए। ऐसा करने से आपके जीवन में तरक्की आएगी। अब वो अचूक बात जिसका आपने विशेष तौर पे ध्यान रखना है, आपने हमेशा पैसे का लेन देन, जो भी आपने पैसा देना होता है वो हमेशा आपने सोमवार और बुधवार को करना है। इस चीज़ का ध्यान रखिए, क्योंकि ज़्यादातर हर परिवार में जितने भी खर्चे आते हैं कोई दिन नहीं देखता, आप सातों दिन सारे काम करते हैं। कभी भी किसी को पेमेंट देनी होती है तो आप आराम से दिन बिना दिन देखे दे देते हैं। पर ध्यान रखें, मंगलवार और बृहस्पतिवार को कभी भी पैसे का लेन देन नहीं करना चाहिए। यदि आप मंगल और बृहस्पतिवार को पैसे का लेन देन करते हैं तो आपके ऊपर कर्जा चढ़ता है। इस चीज़ का ध्यान रखिए, मंगलवार और बृहस्पतिवार को पैसे का लेन देन नहीं करना चाहिए। अपने जीवन का एक नियम बना लीजिए कि मैं जिसको भी पैसे दूंगा सोमवार को या बुधवार को दूंगा। इस चीज़ का विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे तो कभी भी कर्जे की स्थिति परिवार पर नहीं आएगी, धन संबंधी हानि नहीं रहेगी। आपने एक गणेश जी की फ़ोटो लेनी है, उसको आपने अपने घर के मुख्य द्वार पर अंदर की साइड लगानी है। ध्यान रखें कि गणेश जी की जो दृष्टि है वो घर के अंदर पड़नी चाहिए, गणेश जी की दृष्टि के सामने खिड़की दरवाज़ा नहीं होना चाहिए। इस चीज़ का विशेष तौर पे ध्यान रखें।
और गणेश जी की फ़ोटो के आगे आपने डेली नियम से दिया धूपबत्ती दिखानी है और गणेश जी से प्रे करनी है। जो भी आपको परेशानी आ रही है, अगर आपकी आर्थिक स्थिति ख़राब है तो आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाए, आपको धन संबंधी परेशानी है तो आपकी धन संबंधी परेशानियां सारी दूर हो रही हैं। प्रे करने के लिए आपने अपने मन में भाव लाने हैं कि अब मेरे घर से सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जब आप ऐसा करेंगे तो आप देखिएगा आपके घर में बदलाव आने शुरू हो जाएंगे। घर से जितनी भी नकारात्मक एनर्जी है वे बाहर निकल जाएगी और आपके घर में खुशहाली आएगी। आप अपनी तिजोरी में जो भी आपने धन स्थान बना रखा है वहाँ पर लाल रंग के आसन पे लक्ष्मी गणेश जी को विराजित करिए। 21 दाने चावल के रखिए, डेली दिया बत्ती धूप बत्ती दिखाइए और प्रे करिए। आप देखिएगा आपके घर में कभी भी पैसे की कमी नहीं रहेगी। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि आप अपनी स्थिति को किस तरीके से सुधार सकते हैं। यदि आपके ऊपर कर्जा है तो आप क्या कर सकते हैं। आप ये उपाय, मैंने बहुत सारे आपको उपाय बताए हैं, पर इसमें से जो भी आप उपाय पूरे श्रद्धा, पूरे मन और पूरे विश्वास के साथ कर सकते हैं उन्हें करिए, निश्चित ही आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। और फिर अब इन उपायों को करने के बाद आप कभी नहीं कहेंगे कि मेरी किस्मत ख़राब है। आप हमेशा यही कहेंगे कि इन उपायों को करने के बाद अब मेरे घर में खुशहाली आ रही है। तो मित्रों, यह थी जानकारी कि आप अपनी आर्थिक स्थिति को अच्छा कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। किसी भी बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा जिससे कि औरों तक भी ये जानकारी जाए और लोग भी आपके ज़रिए अपनी परेशानियां दूर कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा, ऑल पे क्लिक करिएगा। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम्।